नमस्का दोस्तावा बहुत बहुत सुगा थे गेजिट ओल की एक और ने एपिसोड में और आज का टेकनूस शुरू करने से पहले मैं पहले ही आपसे माफी मांग लेता हूँ क्योंकि आज यह पर करिन का थोड़ा प्रॉब्लम था इसलिए आज टेकनूस बनने में थोड़ा सा लेट हो गया इसलिए बीना कोई ब्रक्त कबाए आज के टेकनूस शुरू करते और आज के टेकनूस का लाइटर करते 30 लाइक आज का पहला रुज नील से शायोमी के तरप से रेडमी ब्रैंद रेड मी ब्रैंड है बिल्कुल नया सीरीज का टीवी लौँझ होने बातू जो कि होगा 50 इंच से 50 55 65 और इस टीवी का एक और खासी है तो कि एकदम बिजल लेस टीवी होगा मदद टीवी के पास जो काला बॉर्डर होता है वो बिल्कुल भी नहीं होगा तो शाओ में का चोई MS-PIT नाम का ब्रैंड है जो कि जनरेली स्मार्ट वाच लांच करता है अब MS-PIT ARIZ नाम का एक स्मार्ट वाच आज लांच हो चुका है जो कि दिखने में बिल्कुल ऐसा है और काजर के एकदम लगेड डिजाइन है तो मतलब अगर वाच हाथ से नीचे गिर भी जाए तो भी इसमें कोई प्रॉब्लेम नहीं होगा और इसमें दो हपते का बैटरी लाइब मिलता है और इस स्मार्ट वाच का प्राइस अगर आम इंडिया रूप इसमें कोई तो उसका प्राइस से 5,300 रूप है लेकिन सचको तो अगर मैं अपनी बात का हूँ तो यह जो पिक्चर मतलब इस नेक्स पिक्चर आप देख रहे यही वाच मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है मतलब यह बाला डिजैन मुझे सबसे अच्छा लगता है यह दरसले रियल्मी स्मार्ट वाच जो की इस ही वाई ने लॉंच होने बाला है इंडिया पे और इसमें आपको मिलेगा कलर टास्क्रीन, कैमेरा कॉंट्रोल, हार्ट पॉप बड्स और यह भी इंडिया में बहुत ही जल्द आने वाले हो सकता है इस माईने के आखिर यह पर नेक्स्ट माईने के सगेंड उइक पर तो आगला नियूज है टिक टॉक की तरब से आप देखी सकते टिक टॉक का अभी रेटिंग है बस दो स्टार और बस यह तो ह लेकिन मैं कल भी एक और वीडियो बनाऊंगा आप वो वीडियो जरूद देखना यूग कि मैं उसमें कुछ ऐसे चीजों के बड़े में कहूंगा साथ अपने दूसरे जो भी यूटूबर से टिक टॉक वीडियो है उसमें आपने नहीं सुना होगा तो टिक टॉक का भी ऐ जाए जिस इंसान को अगर बिल्गेर्स को भी हार कर लें फिर भी मुझे लगता नहीं कि टिक टॉक इंडिया में ज्यादा दिन तक रहा पाएगा क्योंकि और आपका बजेट है बाइस से 25,000 के बीच में तो आपके लिए एकदम परफेक्ट स्मार्पोन होगा इस पहला इसका प्राइस ये स्मार्पोन लांच होगा है बाइस स्मार्पोन थे मतब अगर मैं इसे इंडिया रूपिस में कॉनबर्ट हो तो मैक्सिमाम 24,000 रूपिस अगर जिस्टी मिला के भी पक्रू तो मैक्सिमाम 25,000 रूपिस दूसरा सब से बढ़िया फीचर इसका स्मार्पोन जैसा ही है तो मतलब अल्मोज स्नाप्ड्रापोन बना स्मार्पोन हमें मिल रहा है लगबग 25,000 रूपए में इसलिए अगर आपका टार्गेट है बजट में एक बड़िया गेमिक स्मार्पोन खरीदना और आपका बजट 25,000 के आसपा से तो आपके लिए यह स सबसे पसंदीदा टेक्नलोजी ब्रैंड की दरब से जो कि यह सोनी तो सोनी का एक्सपीरिया ब्रैंड के अंदर एक नया पेटेंट आ चुका है आप इसमें देखी सकते हमने आज तक सुना होगा पॉप अप सेलपी लेकिन सोनी एक नया स्मार्पोन लेके आने बाला है जि कि मेरे ख्याल से बहुत ही बढ़िया टेक्नलोजी तो मोटरोला ने अपना सबसे महंगा स्मार्पोन जिसका नाम है मोटरोला एज प्लास जिसमें आता है स्नाप्जापन एज 65 90 रिफ्रेस्ट बढ़िया डिस्प्लेई 108 मेगापिक्सल केमेरा ए स्मार्पोन फाइनल इंड आज आपना बहुत सारे प्रोड़क्त लांच कर दिया है पहला कि एक टैबलेट जिसका नाम है हुआवे ऑनर भी सीक्स इसमें आरा है 10.4 इंच 2K डिस्प्लेई किरी 985 प्रोसेसर 7200 एमेज बैटरी और वैसे यह बाला टैबलेट इंडिया पे आएगा कि नहीं इसके बार में कोई information नहीं है लेकिन एक बहुत ही बढ़िया टैबलेट है अगर इंडिया पे लांच होता है तो दूशरा चूर प्रोड़क्त वह है हुआवे के तरफ से आने बाला मदा हुआवे का ओनर बैंड के तरफ से आने बाले एक बहुत ही बढ़िया टीवी इसका नाम है ऑन 25,000 रुपीज मनदब अगर एक टीवी इंडिया में लांच होता है तो यह 25,000 रुपीज के अंदर सबसे बहतर टीवी हो जाएगा और बैसे मुझे किसी और का पता ने लेकिन हुआवे कंपणी के उपर मुझे बहुत ज्यादा भरोसा है और हुआवे ने आज आपना एक लांच कर दिया जिसका नामें हुआवे ओनर मैजिक बुक प्रो 2020 जिसमें आ रहा है इंटेल 10 जेनरेशन प्रोसेसर एंवीडिया ग्राफिक्स कार्ड पांसोबाराजी भी एससडी और एक बहुती बढ़िया लाप्टॉप है और जितना मुझे इंफोर्मेशन मिला है कि सैमसुं की तरफ से आपने देखाऊँ का जो गैलक्सी एस 20 आल्ट्रा उसका जो एक सो आट मेंगा बिक्सल केमेरा कैमेरा तो बहुत है पोटो भी आच्छा कीज़ता है लेकिन उसका जो गैलेक्सी एस 20 वरसन उसमें 664 मेबिक्सल कैमेरा दोनों का क्वालीटी लगबग सम इसलिए Samsung ने आज एक निया sensor launch कर दिया है जो कि 50 MP का है ISO cell के अंदर है और इसका model number है GN1 और इसमें आपको मिलेगा Dual Pixel Technology और Tetra Cell Technology और काजर किये जो next Galaxy Note 20 आएगा उसमें तीनों camera में से और आप जो next picture में देख सकते हैं और इससे मुझे एक ही लग रहा है कि पीछे दर असल तीन camera है हो सकते कि साइथ एक 180 MP दूसरा है 50 MP और तीसरा साइथ कोई 12 MP और 14 MP का macro sensor तो देखते क्या करें जो Galaxy Note 20 का camera के साथ लॉंच होता है तो आज का टेक्नों चाहिए तक उमीदे आज का वीडियो का पसंद रहा होगा इस वीडियो के बार हमें आपका जो भी वीचार इंदेशन को में लिकना बिलकुल ही मत भूलिएगा तो मिलते अगले वीडियो में तब तक stay tuned and always remember think positive be positive thank you